Hey everyone, welcome back to the channel. Guys, ये जो पर्टिकुलर वीडियो होने वाली है इसमें हम लोग बात करने वाले हैं कि आप अपनी WordPress website के लिए कस्टम हेडर और फुटर कैसे बिल्ड कर सकते हैं। तो वीडियो पूरी देखना, मिस बिल्कुल भी मत करना, बिकॉज हर स्टेप मैंने अच्छे से समझाया हुआ है वीडियो में, और इस वीडियो के बाद आप अपनी website के लिए, WordPress website के लिए कस्टम हेडर और फुटर बना पाएंगे। तो चलिए चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन के अंदर। तो दोस्तों आ गए हम अपनी कंप्यूटर स्क्रीन के अंदर, और जैसा कि आप मेरी स्क्रीन पर देख सकते हैं ये हमारे पास एक website है, काफ़ी ब्यूटीफुल सी website है। और यहाँ पर अगर आप नोटिस करेंगे तो ऑलरेडी अभी इसका एक हेडर पार्ट यहाँ पर Elementor लिखा हुआ है, होम, सर्विसेज, अबाउट, कॉन्टैक्ट और एक बुक कंसल्टेशन का बटन है, यानी एक हेडर का पार्ट है बना हुआ है ऑलरेडी। और यहाँ पर अगर हम स्क्रॉल करें और अगर आप फुटर में देखेंगे तो लेफ्ट साइड में मैप और राइट साइड में कुछ डिटेल्स और फुटर मेन्यू भी दिया हुआ है। तो ये by default header and footer है इस पर्टिकुलर website का। अब हमें इसे चेंज करना है और खुद का कस्टम हेडर और फुटर बिल्ड करना है। तो उसके लिए स्टेप नंबर वन, आपको एक प्लगइन की नीड होगी। उस प्लगइन को इंस्टॉल करने के लिए आते हैं WordPress डैशबोर्ड में, जाते हैं प्लगइन्स के सेक्शन में और क्लिक करते हैं ऐड न्यू। इस प्लगइन का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया हुआ है, वहाँ जाकर भी इसे डाउनलोड कर सकते हैं। ऐड न्यू पर क्लिक करने के बाद आपको उस प्लगइन का नाम डालना है। तो यहाँ पर आप सर्च बॉक्स में नाम डालेंगे Elementor header and footer. आपको ये नाम डालना है और सर्च करना है। सर्च करने के बाद आपके पास फर्स्ट जो ऑप्शन आएगा Elementor header and footer builder, और already one million plus active installation है इस प्लगइन के। आपको इसे इंस्टॉल करना है और जैसे ये इंस्टॉल हो जाए आपको इसे एक्टिवेट भी कर लेना है। यहाँ से आप इसे एक्टिवेट कर लीजिए। तो ये था स्टेप नंबर वन कि आपको प्लगइन इंस्टॉल करना है और उसे एक्टिवेट करना है। अब चलते हैं स्टेप नंबर टू पर, जिसके अंदर हम अपना खुद का हेडर और फुटर बिल्ड करेंगे। तो प्लगइन को इंस्टॉल करने के बाद आप आ जाएंगे अपीयरेंस में, और अपीयरेंस में अब आपको एक नया ऑप्शन दिखेगा Elementor header and footer builder. इस पर आप क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर रीडायरेक्ट हो जाएंगे। अभी आप देखेंगे कि यहाँ पर कोई भी हेडर और फुटर नहीं बना हुआ है। यहाँ पर हम क्लिक करेंगे ऐड न्यू पर। अगर कोई पॉपअप आपको दिखे तो क्लोज क्लोज कर दीजिए। ऐड न्यू पर क्लिक करेंगे। ऐड न्यू पर क्लिक करने के बाद पहले हम बनाएंगे हेडर और उसके बना, बाद बनाएंगे हम लोग फुटर। तो देखिए स्टेप बाय स्टेप समझिए, एक बहुत ही ईजी तरीका है। टाइटल में अगर आप हेडर बना रहे हैं तो आप देंगे हेडर, और यहाँ पर आप कुछ ऑप्शंस हैं जिनको आपको सेलेक्ट करना है। Type of template, type of template आप चूज़ करेंगे हेडर, टाइप ऑफ टेम्पलेट आप चूज़ करेंगे हेडर। और जैसे आप हेडर चूज़ करेंगे, अब दूसरा रूल जो आपको लगाना है कि ये जो हेडर आप बना रहे हैं, कस्टम हेडर बना रहे हैं, ये website पर कहाँ कहाँ डिस्प्ले होगा। तो ऑब्वियसली हमें पूरी website में डिस्प्ले करना है, तो हम लिखेंगे, हम सेलेक्ट करेंगे एंटायर website. और आप अलग से रूल भी बना सकते हैं, आप पर्टिकुलर कुछ पेजेस को एक्सक्लूड कर सकते हैं, जस्ट लाइक लैंडिंग पेजेस जहाँ पर आपको हेडर नहीं दिखाना है।
यूज़र रोल, अगर आपकी कोई सब्सक्रिप्शन बेस्ड website है जहाँ पर यूज़र सब्सक्रिप्शन लेकर और एक उसको रोल मिलता है तो आप इसको सेलेक्ट कर सकते हैं, अदरवाइज आप ऑल पे रहने दे सकते हैं। इसके बाद enable layout for Elementor canvas template, इसको भी आपको टिक मार्क कर देना है। ये तीन चार सेटिंग्स करने के बाद आप इसको कर देंगे पब्लिश एक बार के लिए। और जैसे ही आप इसको पब्लिश करेंगे, लेकिन अभी तक हमने कुछ भी इसमें क्रिएट नहीं किया है, तो आप ही नोटिस करेंगे अगर मैं website पर वापस आता हूँ और रिफ़्रेश करता हूँ, अभी आप देख सकते हैं बाय डिफ़ॉल्ट जो हेडर है वो यहाँ पर है, पर अगर मैं website को रिफ़्रेश करता हूँ तो आप देखेंगे कि जो हेडर है वो यहाँ से चला जाएगा, यहाँ से चला जाएगा बिकॉज हमने ऑलरेडी एक नया हेडर बना दिया है और उसमें रूल भी सेट कर दिया है कि पूरी website पे वो दिखना चाहिए। अब उसके अंदर हमें कंटेंट को ऐड करना है, तो वापस आते हैं हम और यहाँ पर क्लिक करते हैं एडिट विद Elementor. दोस्तों Elementor एक बहुत ही पॉपुलर और बहुत ही ईजी टू यूज़ प्लगइन है, पेज बिल्डर है बिगिनर्स के लिए खासकर, और एक्सपर्ट्स भी इसको यूज़ करते हैं। तो अगर आप इसको पूरा इन डेप्थ सीखना चाहते हैं तो ऑलरेडी मैंने इसके बारे में बहुत सारी वीडियोस बनाई हुई है मेरे चैनल पे, आपको इस वक्त ऊपर आई बटन पे लिंक मिल जाएगा, वहाँ जाकर आप इसकी डिटेल वीडियोस देख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर हम लोग अब हमारे हेडर को क्रिएट करेंगे, तो उसके लिए आप या तो इसको बिल्कुल स्टार्ट से, अगर आपके पास कोई डिज़ाइन है ऑलरेडी पीएसडी बनी हुई है उसको देखकर आप इसे बना सकते हैं, या फिर अगर आपको कोई टेम्पलेट इंस्टॉल करना है तो आप इस फोल्डर के आइकन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर ब्लॉक्स में जाएंगे और ब्लॉक्स में जाने के बाद आप लिखेंगे यहाँ पर सर्च करेंगे हेडर। ब्लॉक्स में जाने के बाद आप सर्च करेंगे यहाँ हेडर। तो देखिए यहाँ पर जैसे आपने हेडर सर्च किया, यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस आ गए। ये Elementor Pro के ऑप्शंस हैं, तो अगर आप Elementor Pro यूज़ करते हैं तो आप इनको चूज़ कर सकते हैं, या फिर आप एटलीस्ट इनको व्यू तो कर ही सकते हैं ताकि आपको एक डिज़ाइन का जो आइडिया है वो मिल जाए। ये देखिए ये कुछ इस तरह से डिज़ाइन है, तो एटलीस्ट आप इसको देखकर भी बना सकते हैं अगर आप elementor free version को यूज़ कर रहे हैं। तो हम यहाँ पर जो बनाने वाले हैं वो custom header बनाने वाले हैं और बिल्कुल स्क्रैच से बनाएंगे। तो इसके लिए हम प्लस के आइकॉन पर क्लिक करेंगे। अब हम यहाँ पर क्या-क्या डालना चाहते हैं, सबसे पहले हम अपने कंपनी का लोगो, ब्रांड लोगो, उसके बाद हमारा नेविगेशन मेन्यू और उसके बाद सोशल मीडिया आइकन्स, ये तीन चीज़ें हम लोग डालना चाहते हैं हमारे मेन्यू में। तो हम तीन कॉलम्स को सेलेक्ट करेंगे। फर्स्ट कॉलम में इसको फुल विड्थ कर देते हैं। फर्स्ट कॉलम में बिकॉज हम एक लोगो यूज़ करेंगे तो इसमें हम दे देते हैं I M G विजिट यानी इमेज विजिट, इसको हम ड्रैग एंड ड्रॉप कर देते हैं। सेकंड में हम डालने वाले हैं नेविगेशन बार, तो हम यहाँ पे देते हैं नेविगेशन मेन्यू, तो यहाँ पर हम दे देते हैं नेविगेशन मेन्यू और यहाँ पर ऑब्वियसली जो मेन्यू है हमारा वो सेलेक्ट होकर आ जाएगा। प्राइमरी मेन्यू को सेलेक्ट कर लेते हैं। प्राइमरी मेन्यू जैसे हम सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर ये ऑप्शंस आ गए। और थर्ड हम देंगे सोशल मीडिया आइकन्स, तो यहाँ पर जो विजिट है सोशल आइकन्स का उसको हम यूज़ करके ड्रैग एंड ड्रॉप कर लेंगे।
अब इसकी विड्थ को थोड़ा सा एडजस्ट करते हैं। ये बहुत ही सिंपल है, अगर आपने elementor पहले यूज़ किया है तो आपके लिए कोई भी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी। और अगर आप नहीं जानते हैं कि elementor को कैसे यूज़ करते हैं तो ऑलरेडी हमने वीडियोस बनाई हुई है, आप जाकर उसको देख सकते हैं। लेआउट में जाके हमने इसको सेंटर अलाइन कर दिया, अभी थोड़ा ठीक लग रहा है। यहाँ पर सोशल मीडिया आइकॉन्स के जो बटन्स हैं वो काफ़ी बड़े हैं, इनको थोड़ा सा हम छोटा करते हैं, साइज़ काफ़ी ज़्यादा बड़ा है तो थोड़ा सा छोटा करते हैं। और यहाँ पर हम डाल देते हैं अपना ब्रांड लोगो। तो उसके लिए हम चलते हैं मीडिया लाइब्रेरी में, आप अपना लोगो अपलोड कर सकते हैं यहाँ पर। और यहाँ पर अभी मैं एग्जांपल के लिए एक प्री मेड डेमो जो लोगो है वो यूज़ कर रहा हूँ। तो अब इसको वर्टिकली थोड़ा सा हम लोग अलाइन करते हैं सेंटर में, मिडल में हम अलाइन कर देते हैं so that logo, navigation bar और यहाँ पर ये सोशल आइकन्स हैं ये भी एक लाइन में, एक हॉरिजॉन्टल लाइन में बिल्कुल सेम आ जाए। बिल्कुल सही है। अब इसको एक बार अपडेट करते हैं, अपडेट करके देखते हैं कि क्या ये हेडर जो हमने बनाया है अभी ये अप्लाई होता है हमारी website पर। रिफ़्रेश करते हैं website को और website को जैसे ही हमने रिफ़्रेश किया आप देखेंगे कि यहाँ पर एक नया हेडर website पर लग चुका है ऑलरेडी। ये देखिए इस तरह से लोगो, नेविगेशन बार और यहाँ पर मेन्यू। आप यहाँ चाहें जितने भी आइटम दें आपकी मर्ज़ी, आप इसको कितना कस्टमाइज़ करना चाहते हैं वो आपकी मर्ज़ी है, किस तरह का लेआउट रखना चाहते हैं वो आपके कंट्रोल में, क्योंकि ये पूरा का पूरा जो पैनल है वो पूरा आपके कंट्रोल में है, इसीलिए हम इसको custom header बोलते हैं कि आप सारी चीज़ें कस्टमाइज़ कर सकते हैं, कोई भी लिमिटेशन आपके पास एज सच इसमें नहीं है। तो आप इसका बैकग्राउंड कलर, बहुत सारी चीज़ें चेंज कर सकते हैं। सिमिलरली मेथड सेम है फुटर बनाने का भी, तो जल्दी से हम लोग फुटर भी बना लेते हैं। तो वापस चलते हैं डैशबोर्ड में, WordPress डैशबोर्ड में, और अब हम क्रिएट करते हैं फुटर। जैसे हमने हेडर क्रिएट किया था वैसे ही हम फुटर क्रिएट करने वाले हैं। तो यहाँ पर यहाँ पर हम लोग वापस चलते हैं अपीयरेंस में और Elementor header and footer builder, और इस बार हम नाम देंगे इसको फुटर। तो यहाँ पर हमने ऐड न्यू पर क्लिक किया और क्लिक करने के बाद हम लोग यहाँ पर नाम देंगे इसको फुटर। इस बार हम नाम देंगे फुटर और टाइप ऑफ टेम्पलेट भी रखेंगे हम फुटर, और display on entire website, display on entire website, user role alls, और इसको भी हम इनेबल करके पब्लिश कर देंगे। जैसे ही हमने इसको पब्लिश किया फुटर को, तो आप ये देखेंगे कि यहाँ पर अभी website में बाय डिफ़ॉल्ट जो फुटर आ रहा है ये देखिए कुछ इस तरह से, ये यहाँ से हट जाएगा। इसको एक बार मैं रिफ़्रेश करके दिखाता हूँ। तो जैसे ही मैंने यहाँ से इसको रिफ़्रेश किया, अब आप देखेंगे कि ये जो फुटर है बाय डिफ़ॉल्ट वो यहाँ से चला गया। ये देखिए, because हमने एक नया फुटर ऐड कर दिया है। अब उसको अंदर हम अपना जो कंटेंट है वो डालेंगे। तो हमने क्लिक किया एडिट विद Elementor पर, और सेम जैसे हमने हेडर बनाया था वैसे ही कस्टम हम फुटर बना सकते हैं। अगर आपको ब्लॉक्स यूज़ करने हैं या Elementor प्रो आप यूज़ कर रहे हैं तो आप Elementor प्रो के जो ब्लॉक्स हैं उनको यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर ब्लॉक्स को यूज़ करने के लिए आप जाइए ब्लॉक्स पर और यहाँ पर आप लिखिए फुटर।
यहाँ पर आप लिखिए फुटर और ये देखिए यहाँ पर ये सारे फुटर के जो भी डिज़ाइंस हैं वो आ गए हैं। ये सारे Elementor प्रो में कंपैटिबल हैं, ये सारे पेड वर्जन है, बट आप यहाँ से डिज़ाइन से इंस्पायर होके इसको बना सकते हैं। तो अभी के लिए हम लोग कस्टम बनाएंगे। तो अभी हम लोग क्या करने वाले हैं, फुटर में हम लोग तीन कॉलम बनाने वाले हैं। फर्स्ट कॉलम के अंदर लोगो और नीचे हमारा थोड़ा सा अबाउट दी ब्रांड वो आएगा। सेकंड में हमारा इंपॉर्टेंट लिंक्स, वहाँ privacy policy, terms and condition, वो सारी चीज़ें आएंगी। एंड थर्ड में हमारा जो मैप है वो लोकेशन का वो आएगा। तो इसके लिए हम लोग वापस तीन कॉलम्स ले लेते हैं, फुल विड्थ ले लेते हैं एंड then इसके बाद अब इमेज के लिए हम लोग अगेन इमेज विजिट को यूज़ करेंगे और इमेज विजिट के नीचे हम लोग एक टेक्स्ट विजिट को यूज़ करेंगे हमारे ब्रांड के बारे में थोड़ा सा राइटअप लिखने के लिए। सेकंड जो कॉलम है उसके अंदर हम हेडिंग हेडिंग यूज़ करेंगे ब्लॉक की हेडिंग देने के लिए और हम यूज़ करेंगे नेविगेशन मेन्यू ताकि हम लोग फुटर में इंपॉर्टेंट लिंक्स को दिखा पाएँ। एंड लास्ट में हम लोग ऐड करेंगे मैप, गूगल मैप हमारा लोकेशन के लिए। तो यहाँ पर हमने इसको ऐड कर दिया। तो अब यहाँ पर वन बाई वन इसको कस्टमाइज़ करते हैं। तो यहाँ पर हम लोगो डालते हैं, हमारे ब्रांड का लोगो। तो इसके लिए वापस हम चलते हैं मीडिया लाइब्रेरी में और यहाँ पर इस ब्रांड के लोगो को सेलेक्ट करके इंसर्ट मीडिया, और यहाँ पर अभी टेक्स्ट को हम डमी रख रहे हैं, लेकिन आपको अपना खुद का टेक्स्ट डालना है। हेडिंग को थोड़ा छोटा करते हैं तो एच टू से हटाकर इसको एच थ्री कर लेते हैं और इसको लिख देते हैं। तो यहाँ पर हेडिंग हम डाल देते हैं इम्पॉर्टेंट इम्पॉर्टेंट लिंक्स या फिर यूज़फुल लिंक्स, जो भी आप हेडिंग डालना चाहें। और यहाँ पर नीचे अभी के लिए हम वापस प्राइमरी मेन्यू सेलेक्ट कर सकते हैं। आप एक नया मेन्यू बना लीजिए ये फुटर मेन्यू के नाम से और इसको यहाँ पर कॉल करवा सकते हैं आप लोग। जो लेआउट है वो हमें थोड़ा चेंज करना है, तो इसका जो लेआउट है वो हॉरिजॉन्टल की जगह हम वर्टिकल कर देते हैं, सो that ये जो ऑर्डर है ये इस तरह से आए ताकि अच्छा लगे। एंड राइट में जो मैप है उसमें आप अपनी लोकेशन डाल सकते हैं। तो मैप के लिए हम लोग अभी सिंपल सा एक एड्रेस डाल देते हैं, that is Jaipur R A J S T Rajasthan. देखते हैं कि ये पिक करता है या फिर नहीं। तो हाँ, ये जयपुर का मैप इसने पिक, पिक कर लिया है। मैप को ऐड करने के बाद एक बार इसको अपडेट करते हैं और देखते हैं कि website पर ये कैसा डिस्प्ले हो रहा है, कैसा शो होता है और कैसा इसका लुक निकल के आता है। यहाँ पर हमने किया रिफ्रेश website को और थोड़ा सा स्क्रॉल किया तो देखिए यहाँ पर जो नया वाला फुटर है वो आ चुका है। तो दोस्तों ये था तरीका custom header और footer बनाने का Elementor की हेल्प से। बहुत ही ईजी तरीका है, जैसा डिज़ाइन आपको चाहिए कस्टम डिज़ाइन वो बना सकते हैं। ये मेथड आपको कब यूज़ करना चाहिए? ये मेथड आपको तब यूज़ करना चाहिए जब आप अपनी कोई कस्टम डिज़ाइन बनाना चाहते हैं और आपकी जो भी थीम है या जो भी टेम्पलेट है उसमें कुछ लिमिटेशंस आपको फेस करनी पड़ रही हैं हेडर और फुटर में। अगर ऐसा केस है तो आप ये वाला जो मेथड है वो यूज़ कर सकते हैं। फ्री ऑफ कॉस्ट मेथड है, इसमें कोई भी आपको पेड प्लगइन लेने की ज़रूरत नहीं है। आप पूरा का पूरा अपना जो कस्टम डिज़ाइन है वो इसमें बना सकते हैं और उसमें कोई भी आपको प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। थोड़ी बड़ी है लेकिन यूज़फुल है। ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को दबा दो और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करके ज़रूर जाना। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, thank you so much, have a nice day.